जब किसी की समस्या काहल प्रशाष्णिक अधिकार्यों से होने की उमीद खतम हो जाए तो लोग प्रभू के सामने गुहार लगाना शुरू कर देते हैं रेवाडी की रेलवे कालोनी बे इन दिनों ऐसा ही कुछ चल रहा है पिछले कई वर्शों से निर्मान के बार जो रही रेलवे कालोनी की सडके अब पूरी तरह जर जर हो चली है लेकिन यहां रह रही लोगों की सुनने वाला शायद कोई नहीं है यही कारण है कि अब लोगों ने सडक निर्मान को लेकर रेल मंत्री सुरेश प्रभू से गुहार लगाई है तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि रेलवे कालोनी की जरजर हाल सडकों से किस कदर वाहन हिचकोले खाकर चलते दिखाई पड़ रही है इन सडकों में अब इतने गहरे गड़े हो चलें कि रेलवे के करमचारियों वे साथ लगती प्राइविट कालोनी के लोगों को आवा गवन में खासी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है वहीं बारिश के दिनों में तो ये सडकी तलाब कर रूप धान कर लेती है लोगों का कहना है किसे लेकर विस्थानी अधिकारियों से कहीं बार गुहार लगा चुके हैं लेकिन आज तक किसी ने भी इस धोर ध्यान नहीं दिया अब तो रेलवी करमचारी भी खुल कर सामने आने लगी है ऐसे में अब उन्हें सिर्फ भगवान पर ही बरोसा है आजार टेवी न्यूस के लिए रेवाडी से अजय सागर अतरी की रिपोर्ट अब कई तरह की प्रेशा नि खड़ी हो जाती है और माटीरियल सारा एसा ही है और सारी सडके तूटी पड़ी है गदे होरें जगे जगे पानी बरहरता है अब जरा सी भूंदी थी तो अमे खड़ी ही आपने कभी यहा अधिकारियों से काहँआ क्या ते है के ओ ताध है कितना टाइब हो गया सडकों को तूटे गूए यह तो कई महीन हो लिए कि सुड़ता ही नहीं है मेंज रोड जो है ना अस्पताल के सामने वहां भी खड़ हो रहे हैं पांच साल म कोई यहां सुद नहीं ले पा रहे है एंड न सब को बता है यहां तरकी डियारम साब आया बत कि अच्छान नहीं को का अच्छान प्राशन होती है हूं इस जादा इतन्य है चोटी छोटी बत् aboard क durability ज्यातने में स्कूल माने यही हमांगे और आजाने में हैं कि बाडिया अरवाड बाडी से अच्छे हो जो बहुत जादा पानी बढ़ा पड़ा है इन दो ठीक करवाई जाए जाए